लवप्रीत मौत मामले में इंसाफ लेने के लिए परिवार गाउंवासियों और जत्ते बंदियों के लोगों ने बर्नाला चंडिगर्ड रोड जाम कर दिया प्राप्त जानकारी के अनुसार गाउवासियों और संक्टनों ने मिलकर लवप्रीत इंसाफ कमेटी बनाई है इंसाफ मिलने तक कमेटी की अगवाई में संगर्शित जारी रहेगा वहीं चल रहे धरनापरदर्शन में शामिल हुए लखा सिधाना ने कहा कि वह इंसाफ मिलने तक परिवार का साथ देंगे इस मौके पर एक्शन सिमिती के मेंबर सिकंदर सिंग ने कहा कि लवप्रीत एक्शन सिमिती का गठन किया गया है इस समिती में अलागलग जथे बंदियों के नेता और गाउवासी शामिल किये गए हैं जो लवप्रीत के परिवार को इंसाफ दिलाने के लिए संगर्श करेंगे उन्होंने कहा कि बड़े दुख की बात है कि 40 दन बीट जाने पर भी लवप्रीत के परिवार को अभी तक इनसाफ नहीं मिला है उन्होंने कहा कि इस मामले में खुदकुशी के लिए मजबूर करने के आरोप में लवपृत की पतनी बेंतकौर और उसके परिवार के विरोध 306 धारा के अंतरगत परचा दर्ज करना चाहिए जब तक बेंतकौर के खिलाव 306 के अंतरगत धारा का विस्तार नहीं होता तब तक वैस अंगर्श लड़ेंगे और लवपृत के परिवार का साथ देंगे बरनाला से हलचल के लिए विनोज शर्मा की रिपोर्ट रही परशाशन दी परशाशन देखो चाली दन हो गए भई किना जेड़ा मसला है उबरे आगा पूरी दुनिया तक मसला गया है मीडिया दे बिच भी बहुत रोड़ा पैस गल दू लेके पर हाले तक देखो किड़ी दुख दी गला यार जहां किड़ी एक रवया देखो पूर्स दा के जिदे वो मुंडा मर्दा लाप प्रीत दी मौत होंदी है वो देख फुलन दो बाद एक चैर समने होंदी है जिदी चैर दे बिच्चे है साफ हो जन्दा है के जिदी इस मौत दी जिम्मेवार उकुडी है वे अंतकावरा पूर्स ने भी चैट पड़ी ना सारे प्रवारा ने पड़ाई है वो तो कनूनिसला से बाद भादन दे रहे है जाने पूर्स ने हाले तक कोई कसे गाल द़ा नहीं फड़ाई नहीं प्रवार देख लाव तंसोषयदा मकदमा स्कुडी देख लाव तंसोषयदा मकदमा नहीं दर्ज़ होंदा उनना जरे शिंगार से जारी रहूगा ए लव परीध एक्शन कमेटी बनाई गई है जडी समय समय मताब का जिन्ना जरे लव परीध नून अंसाफ नहीं मिलदा जि तो भी अगले एक्षिन कमेटी मीटिंग करके जो फैसला लेना था एक्षिन कमेटी लगी देखो जी गालता है सरकाराने गाल कुछ भी नहीं कि जदो के बन दायागा अनसाफ सची गलते खड़े हुए ने लोग जदो लोग तुर देने किसे सची गल नु लेके तुर देने इते कलाब परीद नहीं पताने किने कलाब परीद नाड़ा तो खेहोंगे है